हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आप सभी को Prity Ojha Vlogs में स्वागत है। तो गाइस, आज मैं जा रही हूँ केले की सब्ज़ी बनाने, जो कि मैं बहुत ही नए तरीक़ा से बनाऊँगी, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मैं केले को अच्छे से पानी में धो ली, साफ़ कर ली और केले को रगड़ रगड़ के अच्छे से धोई, क्योंकि केले का छिलका का मैं बनाऊँगी चटनी। गाइस, आप बिलीव नहीं करेंगे, ये चटनी ना बहुत ही टेस्टी लगता है केला का छिलका का। तो मैं यहाँ पे छिलकों को एक कटोरी में करके रख लूँगी अलग से, क्योंकि उसका फिर चटनी बनाऊँगी। और उसके बाद मैं केले को छोटे-छोटे पीसेस में काट लूँगी सब्ज़ी बनाने के लिए। तो अभी मैं सारे केले को अच्छे से काट ली और उसके बाद मैं इसको कुकर में दे दूँगी बॉईल होने के लिए। तो उसके पहले केले काला ना हो जाए, इसलिए मैं यहाँ पे पानी डालूँगी और हल्दी डाल दूँगी ताकि ये येलो दिखे। और उसके बाद मैं यहाँ पे आधा चम्मच नमक डाल दूँगी। उसके बाद मैं गैस पे एक सीटी लगा दूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पे छिलके को भी बॉईल कर लूँगी चटनी बनाने के लिए। गैस, केले का चटनी ना सच में बहुत ही टेस्टी लगता है और आप साथ में ना एकदम उंगली चाट करके खाइएगा, इतना टेस्टी लगता है। आप एक बार ज़रूर से ऐसे बना करके ट्राई कीजिएगा। तो उसमें मैंने मिर्च दे दिया, लहसुन और नमक दे के पीस ली। उसके बाद मैं ऊपर से सरसों तेल दे रही हूँ कच्चा। आ, ये खाने में सच में बहुत टेस्टी बना था। आप ऐसे बना करके खा के ज़रूर ट्राई करें, आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। और मैं यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली हूँ सब्ज़ी बनाने के लिए, जो चलिए बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पे दो कटी हुई मिर्च दे दी, दो प्याज, और मैं इसको भून लूँगी अच्छी तरह से, ग्रेवी के लिए रेडी करूँगी। और यहाँ पे मेरे केले भी बॉईल हो चुके हैं, तो मैं इसे ठंडा होने के लिए एक बर्तन में निकाल लूँगी। इसी के साथ मैं यहाँ पे दो कटे हुए टमाटर ली हूँ ताकि ग्रेवी अच्छा बने। तो टमाटर को गलने के लिए मैं यहाँ पे एक चम्मच नमक डाल रही हूँ और मैं अभी नमक दी हूँ तो सब्ज़ी में कम ही डालूँगी। और देखिए गाइज़, यहाँ पे मैं उसको पीस करके ग्रेवी बनाने के लिए रेडी कर ली हूँ। फिर मेरे केले भी यहाँ पे ठंडे हो चुके हैं, तो मैं उसमें एक कटी हुई प्याज डालूँगी छोटे-छोटे, आधा चम्मच नमक डालूँगी, जीरा पाउडर एक चम्मच, एक चम्मच धनिया पाउडर, इसी के साथ में एक चम्मच लाल मिर्च और दो चम्मच मैं यहाँ पे बेसन डालूँगी। और उसके साथ ही मैं यहाँ पे एक चम्मच रिफाइन तेल डालूँगी और कटी हुई धनिया। अब सबको अच्छे से मिला लेंगे।
और उसके बाद गैस हाथ में तेल लगा करके आप जब भी ये सब्ज़ी बनाएँ तो हाथ में तेल लगा करके इसको गोल गोल लड्डू की तरह बना लें। तो जितने भी हैं मैं सबको देखिए लड्डू बना चुकी हूँ। अब आ, मैं इसको देख सकते हैं आप कितना सुंदर दिखने में दिख रहा है। ये खाने में भी उतना ही अच्छा लगता है। आप भी ऐसे बना करके ज़रूर ट्राई करिएगा। और अभी मैं तेल में इसको छान लूँगी और बहुत ही आराम से इसको पलटिएगा ताकि ये टूटे ना। तो अभी ये रेड टाइप का जब हो जाए तो मैं इसको निकाल लूँगी एक बर्तन में। तो इसी तरह मैं सारे बॉल को छान के निकाल ली और उसके बाद आप देख सकते हैं देखने में कितना अच्छा लग रहा है। तो अब सब्ज़ी बनाने के लिए मैं एक कढ़ाई ले ली हूँ और उसमें फ़ोरन दे दी तेज़पत्ता और मैं हींग डाल रही हूँ। यहाँ पे एक चम्मच धनिया पाउडर, जीर, एक चम्मच जीरा पाउडर, हाफ़ चम्मच गोलकी पाउडर और आधा चम्मच नमक और यहाँ पे मैं दे रही हूँ एक चम्मच हल्दी। इन सभी मसालों को दो मिनट तक लो फ्लेम में भूनूँगी। उसके बाद जो मेरा ग्रेवी रेडी था, प्याज, लहसुन और टमाटर का, उसको भी मैं कढ़ाई में दे करके भून लूँगी अच्छे से। और ये बार बार आप चलाते रहिएगा ताकि नीचे चिपके ना। और यहाँ पे मैं गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। तो गाइस देख सकते हैं मेरा ग्रेवी कितना अच्छा से रेडी हो गया है। और यहाँ पे जब इसमें से तेल छोड़ने लगे मतलब मसाला आपका भुन चुका है तो इसी में मैं यहाँ पे दे दूँगी पानी। और जैसे पानी उबलने लगे, मैं यहाँ पे सारे पीसेस जितने भी मैंने रखा था, उसको मैं यहाँ पे डाल दूँगी। तो देख सकते हैं सब्ज़ी ऑलमोस्ट रेडी हो ही चुका है। तो फ्रेंड देख सकते हैं ये कितना अच्छा बना है। इसको आप चावल के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं। तो आप भी ऐसे बना कर के खाकर ट्राई कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye, take care.